अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कुछ टाइम पहले मेरा चैनल फ्रीज हो चुका था, मेरी वीडियो पे views नहीं आ रहे थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने चैनल को टोटली अनफ्रीज कर लिया है। आप यहाँ पे प्रूफ भी देख सकते हैं। व्यूअर्स ये देखें, कल मैंने वीडियो अपलोड की, उस पे 6000 views, इससे नीचे आ जाए 7000 views, इससे नीचे आ जाए 11000 views और इससे भी नीचे तिरपन हजार views आ चुके हैं। यानी कि अब हर मेरी दूसरी तीसरी वीडियो पे 8000 10000 views आ रहे हैं और किसी किसी पे 50000 प्लस भी आ रहे हैं। और इससे भी बड़ा प्रूफ, अगर मैं एनालिटिक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूं, यहां पे मैं क्लिक कर देता हूं कंटेंट पे, तो ये आपको दिखाई दे रहे हैं मेरे चैनल के इंप्रेशन। व्यूअर्स मैं यहां पे क्लिक कर देता हूं। अब यहां पे आप देखें, मैं एक पॉइंट पे क्लिक करता हूं। अब 2 दिसंबर से मेरे चैनल के इंप्रेशन बढ़ना स्टार्ट हुए और देखते ही देखते 2,88,000 तक पहुंच चुके हैं। लेकिन 2 दिसंबर से पहले आप ये देखें 96,000 से भी कम आ रहे थे। तो व्यूअर्स ये तो मेरा चैनल हो गया, मेरे इंप्रेशन भी बढ़ गए, मेरी वीडियो पे views भी बढ़ गए। अब बात आती है आपके चैनल की कि आपकी वीडियो पे views आ रहे हैं 30, 40, 50, यानी कि 100, 200 से भी ज्यादा views नहीं आ रहे, तो इसका मतलब है आपका चैनल भी फ्रीज हो चुका है। तो आपको क्या करना चाहिए, अपने चैनल को अनफ्रीज करना चाहिए। लेकिन व्यूअर्स आप अपना channel unfreeze kaise करेंगे, इसके लिए आपको कुछ बातों का पता होना चाहिए। वो बातें जो आप अपने चैनल पे करते हैं, वो मिस्टेक्स जिनकी वजह से आपका चैनल फ्रीज हो जाता है, उनको आपने छोड़ देना है और कुछ काम है वो आपने अपनी वीडियोस के अंदर करना है। तो देखते ही देखते आपका चैनल भी अनफ्रीज हो जाएगा और आपकी वीडियोस पे views आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो व्यूअर्स ये कैसे पॉसिबल है, आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, मैं आपको सारा कुछ डिटेल में बताता हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये कल के हमारी वीडियो के विनर हैं, आप इनके चैनल को सपोर्ट करें। इनके चैनल के लिंक मैंने अपनी कम्युनिटी में भी शेयर कर दिया है और ये जिसका भी चैनल है वो मुझसे इंस्टाग्राम पर राब्ता करके अपना चैनल फ्री में चेक करवा सकता है। तो व्यूअर्स अगर आप भी इसी तरह अपने चैनल की फ्री प्रमोशन करवाना चाहते हैं और चेकिंग करवाना चाहते हैं तो आपने करना ये है, मेरी इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और एक प्यारा सा कमेंट कर देना है। अगर आप विनर आते हैं तो आपके चैनल की चेकिंग और प्रमोशन मैं बिल्कुल फ्री में कर दूंगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो व्यूअर्स अब सबसे पहली बात जिसकी वजह से आपका चैनल फ्रीज हो जाता है, ये दो गलतियां आपने अपने चैनल पे नहीं करनी। सबसे पहली गलती जिसकी वजह से आपका चैनल फ्रीज हो जाता है, एक भाई का मैंने चैनल देखा तो उसने अपने चैनल पे बहुत ही कम वीडियोस अपलोड कर रखी थी, यानी कि हफ्ते में एक दो वीडियो अपलोड करता था। तो मैंने उससे पूछा, भाई आप अपने चैनल पे वीडियो क्यों नहीं अपलोड कर रहे? तो उसने कहा कि मुझे किसी ने कहा है कि अपने चैनल पे जो ना वीडियोस कम अपलोड करेंगे तो आपकी वीडियो पे ज्यादा से ज्यादा views आएंगे। तो व्यूअर्स अब उसको किसने कहा है, उसने मुझे नेम तो उसका बताया है लेकिन मैं आपको नहीं बताऊंगा। तो आपको मैं ये बता दूं, ये गलती आपने नहीं करनी। अब मुझे बताएं, अगर आप स्कूल कभी-कभी जाते हैं, आप डेली नहीं जाते, या आपका कोई बिजनेस है, आप अपनी शॉप पे डेली नहीं जाते, तो क्या आप अपनी चीजें सेल करवा पाएंगे?
व्यूअर सेम इसी तरह YouTube है, अगर आप रेगुलर वीडियोस अपलोड नहीं करेंगे तो आपके चैनल पे कोई भी नहीं आएगा और धीरे धीरे आपका चैनल क्या हो जाएगा, फ्रीज हो जाएगा। तो अगर आप अपने चैनल पे ये गलती कर रहे हैं तो आपने इसको इंप्रूव करना है, आपने अपने चैनल पर रेगुलर हो जाना है, आपने डेली की वीडियो अपलोड करनी है। डेली की नहीं कर सकते तो दो दिन के बाद, दो दिन के बाद नहीं कर सकते तो तीन दिन के बाद, ये नहीं कि अपने चैनल पे आपने रेगुलर रहना है। रेगुलर होंगे तभी आपका चैनल अनफ्रीज होगा। तो व्यूअर्स ये थी सबसे पहली गलती जो आप अपने चैनल पे करते हैं। अब मैं आपको बता दूं दूसरी गलती जिसकी वजह से आपका चैनल फ्रीज हो जाता है। व्यूअर्स आप क्या करते हैं, मिक्स कंटेंट अपलोड करते हैं। कभी आपने व्लॉग अपलोड कर दिया, कभी आपने कुकिंग पे वीडियो अपलोड कर दी, कभी फैशन पे। व्यूअर्स इस तरह आपने बिल्कुल नहीं करना। अब ये देखें जो मेरा चैनल है, मैं क्या अपलोड करता हूँ, यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स। तो इस वजह से मेरे चैनल पे ज्यादा से ज्यादा views आते हैं। अब मैं क्या करूं, कभी अनबॉक्सिंग कर रहा हूं, कभी मैं आपको किसी एप्लीकेशन के बारे में बता रहा हूं। अगर मैं इस तरह करूंगा तो मेरा चैनल भी फ्रीज हो जाएगा। व्यूअर्स इसीलिए अगर आपने अपने चैनल को अनफ्रीज करना है, आपको एक ही कैटेगरी, एक ही नीच पे काम करना होता है, तभी आपकी वीडियोस पे views आते हैं। तो व्यूअर्स ये दो मिस्टेक्स आपने नहीं करनी। तो अब मैं आपको बताता हूं कि आपने बाकी कौन से काम करने हैं जिसकी वजह से आपका चैनल ऐसे चुटकियों में अनफ्रीज हो जाएगा। तो व्यूअर्स उसके लिए आ जाते हैं वाईटी स्टूडियो के अंदर। अब यहाँ पे ये देखें, आपको channel unfreeze करने के लिए YouTube यहाँ पे सारा कुछ बता रहा है। सिर्फ आपने इन चीजों को फॉलो करना है और देखते ही देखते आपका चैनल ग्रो हो जाएगा, जैसे मैंने अपना चैनल किया है। तो व्यूअर्स अब मैं अपने चैनल के वाईटी स्टूडियो में आ चुका हूं। यहाँ पे आप देखें, अब जो सबसे पहला काम मैंने किया अपने चैनल को अनफ्रीज करने के लिए, जिसकी वजह से मेरी बाकी वीडियोस पे भी views आना स्टार्ट हुए। व्यूअर्स वो मैंने ये काम किया, आप यहाँ पे ये देखें, मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, ये मेरी वीडियो आ चुकी है जिस पे तिरपन हजार views आए हैं। मैं इस वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ। अब व्यूअर्स इस वीडियो को अपलोड किए हुए 10 दिन हो चुके हैं, लेकिन इस वीडियो को आप सीटीआर देखें, इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट अभी तक 5.6% है और ऊपर की तरफ है, यानी कि अच्छा है। अब ये आपके सामने इस वीडियो का थंबनेल है। तो व्यूअर्स ये आपने थंबनेल देख लिया। अब मैं यहां से बैक आता हूं, आप यहां पे मेरी बाकी वीडियोस देखें, सब वीडियोस में मेरी एक ही पिक्चर है, ये जो शाल वाली है, और थंबनेल का डिजाइन भी एक जैसा है। दो तीन थंबनेल है उनका डिफरेंट है, बाकी सब का आप देख सकते हैं, डिजाइन हो गया, पिक्चर हो गई, सारा कुछ एक जैसा है। तो व्यूअर्स सबसे पहला काम आपको क्या करना होता है, जिस वीडियो पे आपके ज्यादा से ज्यादा views आ जाए उसी तरह का आपको थंबनेल रखना होता है, उसी डिजाइन का थंबनेल आपको अपनी बाकी वीडियोस पे लगाना होता है। तो इस तरह आपकी वीडियोस पे views बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं और देखते ही देखते आपका चैनल अनफ्रीज हो जाता है। तो व्यूअर्स सबसे पहला काम मैंने ये किया, ये वो काम था जो आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। और व्यूअर्स मैंने आपको सामने यहाँ पे प्रूफ भी दिखाया है, मेरे सब वीडियोस पे views आ रहे हैं। तो ये था पहला काम चैनल को अनफ्रीज करने के लिए। तो अब मैं आपको बताता हूं दूसरा काम। तो व्यूअर्स उसके लिए हम क्या करते हैं, एनालिटिक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। ये देखें, जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिखाई देता है रिसर्च वाला। व्यूअर्स मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैंने अपने चैनल को यहाँ से अनफ्रीज किया। तो व्यूअर्स आपने कैसे अनफ्रीज करना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देता है टॉप सर्चेस वाला, आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो ये देखें, जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पे आपको कीवर्ड्स दिखाई दे रहे हैं। व्यूअर्स ये कौन से कीवर्ड है, इन कीवर्ड का आपने क्या करना है अभी मैं आपको बताता हूं। अब यहाँ पे देखें how to create a YouTube channel, ये कीवर्ड यूट्यूब मुझे वाईटी स्टूडियो में रेकमेंड करा रहा है कि आप इस पे वीडियो बनाओ। व्यूअर्स मैंने क्या किया, इस पे वीडियो बनाई, ठीक हो गया। अब इसके नीचे देखें how to increase views on YouTube long video, ये दूसरा कीवर्ड यूट्यूब मुझे यहाँ पे शो करा रहा है कि आप इस पे वीडियो बनाओ। व्यूअर्स मैंने क्या किया, इस पे वीडियो बनाई और जैसे ही मैंने इस पे वीडियो बनाई आपके सामने मेरी वीडियो पे तिरपन हजार views आ गए और देखते ही देखते मेरा channel unfreeze हो गया। तो व्यूअर्स आपने भी यही काम करना है, अपने वाईटी स्टूडियो के अंदर यहाँ वाले ऑप्शन पे जाना है, इस ऑप्शन को आपने एक्सप्लोर करना है कि आपको कौन से कीवर्ड यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, यूट्यूब कौन से कीवर्ड आपको रेकमेंड करा रहा है। आपने क्या करना है, उन टॉपिक्स पे वीडियोस बनानी है। अगर आप इन टॉपिक्स पे वीडियोस बनाएंगे तो आपकी वीडियो पे भी ज्यादा से ज्यादा views आएंगे। अगर आप दाएं बाएं जाएंगे, इन टॉपिक्स को छोड़ देंगे तो आपका चैनल फ्रीज हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूं नेक्स्ट ऑप्शन जो वाईटी स्टूडियो के अंदर यूट्यूब आपको बताता है। व्यूअर्स ये इतना ज्यादा कमाल का ऑप्शन है, ये पूरा का पूरा चैनल आपका ग्रो कर सकता है अगर आपको समझ आ गई। बिल्कुल मैं आपको आसान लफ्जों में समझाऊंगा। यहां से बैक आते हैं व्यूअर्स, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देता है कंटेंट वाला, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूं। अब मैं यहां से स्क्रॉल करता हूं नीचे, यहाँ पे ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है how viewers find your videos, के लोगों तक आपकी वीडियोस कैसे जा रही हैं, लोग आपकी वीडियोस कैसे वॉच कर रहे हैं। तो व्यूअर्स मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे ये देखें, एक है ब्राउज फीचर, दूसरा है यूट्यूब सर्च, तीसरा है सजेशन। व्यूअर्स ये तीन चीजें हैं। अगर आपकी वीडियो के अंदर, आपके चैनल के अंदर ये तीन चीजें टॉप पे हैं और ज्यादा से ज्यादा लोग इन वीडियोस की वजह से आ रहे हैं तो आपके चैनल पे views आने के 100% चांसेस होते हैं। लेकिन पहले आपको पता होना चाहिए कि आप ब्राउज फीचर में अपनी वीडियोस कैसे भेज सकते हैं, सजेशन में कैसे भेज सकते हैं, यूट्यूब सर्च में कैसे ला सकते हैं। व्यूअर्स अब मैं आपको सिंपल अल्फाज में बताता हूं, बस आपने मेरी एक वीडियो से इन तीनों पॉइंट्स को समझ लेना है और अपने चैनल को ग्रो कर लेना है। तो व्यूअर्स यहां से मैं बैक आता हूं, कंटेंट पे क्लिक करता हूं। ये देखिए आपके सामने मेरी एक वीडियो है, मैं इस पे क्लिक कर देता हूं। अब ये आपके सामने मेरी वीडियो का थंबनेल है। व्यूअर सबसे पहली बात जो आपकी वीडियो ब्राउज फीचर में ज्यादा से ज्यादा जाती है, जिस पे views आते हैं, वो क्या होता है, आपकी वीडियो का थंबनेल ब्राउज फीचर में वीडियो को भेजने के लिए। अब थंबनेल को आपने कैसे क्रिएट करना होता है, उसमें आपने कुछ इस तरह हाइप क्रिएट करना होता है। यहाँ पे ये देखें, गुड न्यूज, यूट्यूब की अपडेट ने कमाल कर दिया, दिल खुश हो गया, 500 views पे डॉलर्स ही डॉलर्स। तो व्यूअर्स इस तरह का आपको थंबनेल बनाना होता है, तभी आपकी वीडियो ब्राउज फीचर में ज्यादा जाती है।
अब ब्राउज फीचर में आपकी वीडियो कैसे जाती है? जैसे कोई बंदा YouTube open करता है तो वो ऐसे स्क्रॉल कर रहा होता है, उसके सामने आपकी वीडियो आ जाती है, जैसे आपके सामने मेरी वीडियो आई होगी। व्यूअर्स, ये तरीका होता है अपनी वीडियो को ब्राउज फीचर में भेजने का। एक आपको अपना थंबनेल इस तरह का क्रिएट करना होता है कि लोग देखते ही क्लिक कर दें। दूसरा आपका टाइटल होता है जो आपकी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा ब्राउज फीचर में भेजता है। तो व्यूअर्स, ये हो गया ब्राउज फीचर। अब बात आती है सजेशन की, सजेस्टेड वीडियोस की, कि आपकी वीडियो सजेशन में कैसे जाती हैं, YouTube कैसे भेजता है। व्यूअर्स, यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे नीचे ये देखें आपको दिखाई दे रहे हैं हैशटैग। तो व्यूअर्स, ये हैशटैग जो मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, इसका यहाँ पे मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि मेरी वीडियोस YouTube इनके साथ सजेस्ट करे। अब सजेस्ट कैसे होती है? जैसे कि कोई काशिफ भाई की वीडियो को वॉच कर रहा है, उसके नीचे मेरी वीडियो शो होना स्टार्ट हो जाएगी। व्यूअर्स, इसको कहते हैं सजेशन। तो आप अपनी वीडियोस को सजेशन में ला सकते हैं। कैसे ला सकते हैं? जो भी आपके चैनल की कैटेगरी है, जो बड़े यूट्यूबर हैं आपकी कैटेगरी के रिलेटेड, उनके नेम का हैशटैग आपने अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में पुट करना है, तभी आपकी वीडियो भी सजेशन में जाएंगी, उनकी वीडियो के ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं पे शो होंगी और उनकी ऑडियंस आपकी वीडियोस पे आएगी और आपकी वीडियो देखते ही देखते वायरल हो जाएगी। तो व्यूअर्स, ये हो गया सजेशन। अब बात करते हैं यूट्यूब सर्च की, कि सर्च से आपकी वीडियो कैसे आती है। व्यूअर्स, वो होते हैं कीवर्ड्स। अब कीवर्ड्स कौन से, यहाँ पे ये देखें जो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर लगाए हुए हैं, टाइटल में लगाए हुए हैं, टैग्स में लगाए हुए हैं। व्यूअर्स, ये वही कीवर्ड हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन में दिखाई दे रहे हैं, जिनकी वजह से आपकी वीडियो सर्च में जाती है। तो आपको क्या करना होता है, सर्चेबल कीवर्ड्स अपने टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में, टैग्स में लगाने होते हैं, तो आप अपनी वीडियो को सर्च में भी ला सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये तीन पॉइंट हो गए क्लियर, जिसकी वजह से आपका channel unfreeze हो जाता है और आपकी वीडियोस पे views आना स्टार्ट हो जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूं लास्ट पॉइंट जो वाईटी स्टूडियो के अंदर यूट्यूब आपको बता रहा होता है। कमाल का पॉइंट है व्यूअर्स, जिससे आप अपना पूरे का पूरा चैनल ग्रो कर सकते हैं। व्यूअर्स, वो क्या पॉइंट है, यहां से मैं बैक आता हूं। यहाँ पे ये देखें आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है टॉप कंटेंट वाला। व्यूअर्स, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे कौन से कंटेंट शो हो रहे हैं, जो आपकी वीडियोस हैं, जो पिछले 28 दिनों के अंदर एक महीने में जिन पे ज्यादा से ज्यादा views आए हैं। व्यूअर्स ये देखें, ये सारी वीडियोस मेरी शो हो रही हैं, वो वीडियोस जो पिछले महीने में ज्यादा से ज्यादा चली हैं। तो व्यूअर्स, अब हमें क्या करना होता है, हमने इन टॉप कंटेंट पे और वीडियोस बनानी होती हैं कि लोग हमारी इन वीडियो को ज्यादा से ज्यादा वॉच कर रहा है, तो हमें इनके रिलेटेड ही वीडियोस बनानी है। तो ये जितने भी आपको वीडियोस दिखाई दे रही हैं, सब्सक्राइबर के रिलेटेड, views के रिलेटेड, बिगेस्ट अपडेट के रिलेटेड, तो ये क्या है, हमारी टॉप वीडियोस हैं हमारे चैनल की। तो व्यूअर्स, चैनल को अनफ्रीज करने के लिए, चैनल को ग्रो करने के लिए आपको यही काम करना होता है, अपनी टॉप वीडियोस पे अगेन वीडियोस बनानी होती हैं कि लोग आपकी इस तरह की वीडियो पसंद करते हैं, तो आपने उनको वही वीडियो प्रोवाइड करनी है। तो व्यूअर, यहां से आप अपना channel unfreeze कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये थे वो वाईटी स्टूडियो के अंदर पॉइंट्स, वो ऑप्शन जो आपके चैनल को अनफ्रीज कर सकते हैं और आपके चैनल को ग्रो कर सकते हैं।
जिससे आप अपनी वीडियोस पे views ला सकते हैं, अपनी वीडियोस को वायरल करा सकते हैं और youtube से पैसा कमा सकते हैं। तो व्यूअर्स, उम्मीद है कि जिस तरीके से मैंने आपको समझाया आपको कंप्लीट समझ आ चुकी होगी और आप भी अपना चैनल अब अनफ्रीज कर लेंगे। तो व्यूअर्स, अगर आज की मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।